Hello everyone, welcome to education maker. तो आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी एडमिशन 2021 के ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में। यूजी, पीजी, एमफिल, पीएचडी जितने भी कोर्सेज होते हैं उन सभी के रिगार्डिंग एक ऑफिशियल अपडेट आया है DU की तरफ से। एप्लीकेशन फॉर्म आपको फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल में रिलीज हो जाएगा, यानी कि कल से इसका एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। साथ ही दिल्ली यूनिवर्सिटी की तरफ से ऑफिशियल prospectus भी रिलीज किया गया है। ध्यान रखिए, ये जो एडमिशन होने वाला है ये अभी फॉरेन स्टूडेंट के लिए रिलीज किया गया, यानी कि इंटरनेशनल स्टूडेंट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए सीधा आपको लेकर के चलते हैं इसके prospectus पे। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, इसका prospectus डाउनलोड हो चुका है। एडमिशन गाइडलाइंस 2021 दिल्ली यूनिवर्सिटी की तरफ से ये ऑफिशियल prospectus रिलीज किया गया है। Foreign student registry University of Delhi guidelines for admission of foreign nationals in University of Delhi session 2021 to 2022। आगे बात करें यहाँ पे टेबल ऑफ कंटेंट में पूरा आपको डिटेल बताया गया क्या है इस prospectus में। तो चलिए हम लोग पहले इसे ध्यान से देख लेते हैं। पहले इंट्रोडक्शन है, तो इंट्रोडक्शन को आप देख सकते हैं। इसके बाद है कि who does qualify for admission through FSR, यानी कि फॉरेन स्टूडेंट रजिस्ट्री के थ्रू कौन अप्लाई कर सकते हैं, कौन क्वालिफाई है इसमें एडमिशन के लिए। यहाँ पे देख सकते हैं candidate who hold a passport citizenship of a country other than India, candidate who has an OCI PIO card along with a passport of a country other than India. ध्यान रखें NRI student इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते, यानी कि नॉन रेसिडेंट इंडियन इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। आगे बात करें तो आगे बताया गया कैटेगरीज ऑफ एप्लीकेंट्स, तो इन सभी चीज़ों को आप देख सकते हैं। साथ ही एडमिशन प्रोसेस है आपका, यहाँ पर डिटेल में बताया गया कि आप किस तरीके से एडमिशन ले सकते हैं। साथ ही अप्लाइंग फॉर एडमिशन आप किस, किस तरीके से इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पे आप आसानी से देख सकते हैं। उसी तरीके से आगे बात करें तो steps for completing the application form for admissions 2021 to 2022, तो जो स्टेप्स है पूरा स्टेप आपको डिटेल में बताया गया है। तो इन सभी स्टेप्स को आप देख लें। यहाँ पे फी भी जो मेंशन किया गया है इंडियन रुपीज़ में, यहाँ पे आप देख लेंगे इन सभी चीज़ों को, जो कि नॉन रिफंडेबल एप्लीकेशन फ़ी है। आगे बात करें तो यहाँ पे इसी तरीके से आप इन सभी चीज़ों को देख सकते हैं। यहाँ पे सभी स्टेप्स आपको बताया गया कि आप कैसे इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ध्यान रखिए अभी ऑनलाइन एप्लीकेशन का पोर्टल ओपन नहीं हुआ है, ये आपको फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल से ओपन होगा। ठीक है, तो इन सभी स्टेप्स को देख लेंगे। जब आप फॉर्म फिल करने जाएंगे तो उस समय इस सभी स्टेप्स को ध्यान से देख लें, उसके बाद ही इसके लिए अप्लाई आप करें। आगे बात करें यहाँ पे सेक्शन जो है प्रोग्राम ऑफ स्टडी बताया गया है। Select the program of study from the following option. जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो आपको अपना प्रोग्राम ऑफ स्टडी, अपना कोर्स चूज करना होगा। यहाँ से आप इन सभी चीज़ों को देख लें। इसी तरीके से आप बात करें जो इसका डेट है वो लास्ट डेट क्या है, तो डेडलाइन जो है अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज का जो 17 मई 2021 जो कि लास्ट डेट है इसके लिए अप्लाई करने का।
PG programme का लास्ट डेट है 29 जून 2021। MBA, PhD और फैकल्टी ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज़ का लास्ट डेट है 9 अप्रैल 2021। MPhil PhD programmes का लास्ट डेट है 20 जुलाई 2021। 1 year certificate, diploma, advance diploma, PG diploma courses का लास्ट डेट है 15 अगस्त 2021। स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग यानी कि SOL bachelors and master courses का जो लास्ट डेट है 29 अगस्त 2021। Application for part time affiliation in any course for maximum 2 semester, इसका लास्ट डेट है आपका 15 अगस्त 2021। तो ये इसका डेडलाइन है। फॉर्म आपका फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल से रिलीज हो, यानी कि कल से आना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे आप इन सभी चीज़ों को देख सकते हैं। साथ इसके बाद है आपका लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लगेंगे। तो यहाँ पे पूरा स्ट्रक्चर पूरा डिटेल में दिया गया है, तो इन सभी चीज़ों को आप देख सकते हैं। आगे बात करें तो सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पे आपको बताया गया है, उसी तरीके से आपको प्रोविजनल एडमिशन बताया गया है। तो इस तरीके से आप इस प्रोस्पेक्टस को डाउनलोड कर सकते हैं। तो प्रोस्पेक्टस को डाउनलोड करने का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, वहां से आप देख सकते हैं। ध्यान रखें कि ये जो भी है यहाँ पे आप फी स्ट्रक्चर यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्या फी स्ट्रक्चर है इसमें एडमिशन के लिए। तो यहाँ से आप इन सभी चीज़ों को देख सकते हैं। आपको प्रोस्पेक्टस का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, वहाँ से आप इस डायरेक्ट इस प्रोस्पेक्टस को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर दिल्ली यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट से भी विजिट करके इस प्रोस्पेक्टस को देख सकते हैं। उम्मीद है वीडियो इन्फॉर्मेटिव होगा, तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं इसी तरह की वीडियो देखने के लिए। तो आज की वीडियो में इतना ही।